दोस्तों जब एक बाज अपने बच्चे को उड़ना सिखाती है तो वो ट्रेनिंग किसी कमांडों से कम नहीं होती देखो सबसे पहले मादा बाज अपने चूजे को आसमान में 12 किलोमेटर उपर लेके जाती है मतलब जिस उचाई पे हवाई जहाज उड़ते हैं यहां तक पहुचने में बाज को 7-9 मिनट लगते हैं और यहीं से होती है ट्रेनिंग शुरू बाज अपने बच्चे को पंजो से छोड़ देती है वहाँ से 2 किलोमेटर नीचे आने तक तो उस चूजे को यह पता भी नहीं होता कि उसके साथ में क्या हो रहा है जैसे जैसे वह और नीचे आता है थोड़ी पंख फड़ फड़ाने लगता है जमीन से जब वह 3 किलोमेटर की उचाई पे रह जाता है तो अपने इलाके को ठीक से देख सकता है लेकिन उड़ नहीं सकता क्योंकि उसकी पंख अभी इतनी मजबूत नहीं है इसी तरह बार बार उसकी यहीं ट्रेनिंग चलती है जब तक कि वो उड़ना नहीं सीख जाता